देश में आज इद उल अजहा यानी बक्र इद का तिवहार मनाय जा रहा है देश भर के मस्जदों और दरगाह में लोग सुभा इद की नमाज में शामिल हुए नमाज के बाद लोगों ने एक दूसरे को गले लगा कर इद की मुबारक बात दी नमाज के बाद कुर्बानी का सिलसिला शुरू हो गया प्रधान मंदरी नरीन मोदी ने ट्वीट कर इद की मुबारक बात दी उन्होंने लिखा इद उल अजहा के मोके पर शुब काम ना है उमिद करता हूँ कि ये दिन सभी की जिंदगी में खुशी और बरकत लेकर आए ये दिन हमारे समाज में भाईचारा और एकता बनाए रखे इसी के साथ बने रही है राजनमा टिवी के साथ दाने वाग